हेलो दोस्तों, आज मैं देखिए आप लोगों के लिए ये इस तरीके का पैटर्न लेकर आई हूँ और ये बहुत खूबसूरत पैटर्न है और ये किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए आप, जेंट्स में, लेडीज़ में और बच्चों के प्रोजेक्ट में आप किसी में भी डालिए, ये सब पे अच्छा लगेगा। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सेवनटीन सत्रह के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे और प्लस थ्री करने होंगे उस फंदे। जब हम प्रोजेक्ट में अपने फंदे डालेंगे तो हमें सत्रह फंदे मल्टीपल करते हुए लेने हैं, जितने भी डालने हो फंदे, उसमें हमें तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं जिससे हमारी डिज़ाइन बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये बीस सिलाइयाँ हमें रिपीट करनी है। ये इतना मैंने आपको बीस सिलाइयों में बना के दिखाया है। तो बीस सिलाइयाँ हमें रिपीट करते हुए जाना है और ये डिज़ाइन हमारी बनती हुई जाएगी। तो ये किस तरीके से केबल की तरह आपको दिखेगी ये डिज़ाइन। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने बीस फंदों में ये डिज़ाइन आपको डाल के दिखाई है, सत्रह फंदे डिज़ाइन के और तीन फंदे एक्स्ट्रा। तो अब शुरू करते हैं हम कि डिज़ाइन हम कैसे बनाएंगे। देखिए सबसे पहली सिलाई है, पहली सिलाई जो है तीन फंदे शुरू के उल्टे बनाएंगे, तीन फंदे शुरू के उल्टे। फिर उसके बाद देखिए हमें जाली डालनी है, तो यहाँ पे हम ऊन इधर ही रहने देंगे और तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक दो तीन। तो यहाँ पे देखिए एक जाली बन गई और एक फंदा बढ़ गया। अब जो फंदा बढ़ा हुआ है उसे हम घटाएंगे, तो तीन फंदों के बाद हम इस तरीके से दो फंदों का एक बना देंगे। और फिर उसके बाद देखिए हमें यहाँ पर तीन तीन छः और नौ फंदे सीधे बनाने हैं। नौ फंदे सीधे बनाएंगे हम। ये पहली सिलाई है। और जितनी भी इस डिज़ाइन में उल्टी सिलाई आएंगी वो नॉर्मल उल्टी बन बुनी जाएंगी, उसमें हमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ हमें सीधी तरफ से डिज़ाइन डालनी है। और लास्ट के तीन फंदे हम फिर से उल्टे बना लेंगे। तो पहले मैं ये आपको एक बात और बता दूं कि जैसे ये डिज़ाइन के तीन फंदे ये जो शुरू में आए और तीन फंदे इधर आए, तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सत्रह फंदे हो गए और ये तीन फंदे एक्स्ट्रा। तो अगर आप चाहें तो ये फंदे को सिंगल भी रख सकती हैं, दो भी रख सकती हैं, और अगर गैप ज़्यादा करना हो तो पाँच सात जितने भी आप चाहें उतने रख सकती हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन रखी है, तो उस हिसाब से मैंने ये डिज़ाइन आपको दिखाई है। तो अब उल्टी सिलाई हम उल्टी बना लेंगे और उसके बाद हम आपको तीसरी सिलाई पे दिखाएंगे कि डिज़ाइन हमें कैसे पूरी करनी है।
अब ये देखिए हम अपनी तीसरी सिलाई पर आ गए। तो फिर से हम शुरू के तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। यहाँ पे आप तीन फंदों को एक, एक भी मतलब रख सकती हैं और तीन भी रख सकती हैं। जो जाली का फंदा था उसे हम अब सीधा बनाएंगे और फिर से ऊन हम अपने आगे करेंगे और एक तीन फंदे सीधे बनाएंगे। यहाँ पे जाली हम डालेंगे और तीन फंदे सीधे बनाने के बाद दो फंदों का एक बनाएंगे और उसके बाद देखिए ये दो फंदों का एक बनाएंगे। उसके बाद देखिए तीन फंदों को छोड़ने के बाद ये हमारे आठ फंदे सीधे बनेंगे और तीन फंदे लास्ट के हमारे जो है उल्टे बनेंगे। ये एक केबल की डिज़ाइन की तरह आपकी ये डिज़ाइन बनती जाएगी और बहुत खूबसूरत सा पैटर्न है। आप जेंट्स के स्वेटर में बनाइए, बच्चों के प्रोजेक्ट में बनाइए, लेडीज़ कार्डिगन बनाइए, सभी बहुत खूबसूरत बनकर आएंगे आपके प्रोजेक्ट, जो भी बनाना चाहें आप। इसका आप मफलर बनाइए, शॉल बनाइए। ये तीन फंदे लास्ट के सीधे और फिर से हम चौथी सिलाई उल्टी बना लेंगे। फिर उसके बाद हम आपको पांचवी सिलाई में बताते हैं कि क्या हमें करना है। यहाँ पे देखिए अब हमारी पांचवी सिलाई है, तो पांचवी सिलाई में हमें क्या करना है, फिर से शुरू के तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद हम दो फंदे सीधे बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। ये पांचवी सिलाई है, ये आप ध्यान रखिएगा। दो फंदे सीधे बनाने के बाद ऊन आगे करेंगे और फिर से हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद हमें दो फंदों का एक इस तरीके से करना है, पीछे से ऐसे हम बुनेंगे और फिर हम सात फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। ऊन आगे करेंगे हम और दो तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। तो ये हमारी पांचवी सिलाई कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई हम उल्टी बनाएंगे और उसके बाद मैं आपको सातवीं सिलाई पर बताती हूँ कि हमें क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे हम अपनी सातवीं सिलाई शुरू करेंगे। सातवीं सिलाई में रिपीट रिपीट हमें वही करना है, तीन सिलाइयाँ, तीन फंदे उल्टे। उसके बाद हमें देखिए एक, दो, तीन फंदे सीधे बनाने हैं। तीन फंदे सीधे बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, ऊन आगे करेंगे और फिर से हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे।
ये सातवीं सिलाई है हमारी और हम यहाँ पे दो फंदों का एक बनाएंगे। उसके बाद हमें जो भी फंदे, तीन फंदों को छोड़कर छः फंदे बचे उन्हें हम सीधा बना लेंगे। बीस सिलाई, बीस सिलाइयाँ हमें रिपीट करनी है, बीस सिलाइयाँ हमें बनानी है। उसके बाद हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी और इन्हीं बीस सिलाइयों को आप रिपीट करेंगे अपने प्रोजेक्ट में तो ये डिज़ाइन आपकी इस तरीके से केबल बनता हुआ जाएगा। केबल की तरह दिखेगी ये डिज़ाइन आपको, लेकिन ये हम जैसे केबल में फंदे ट्विस्ट करते हैं, इसमें हम फंदे ट्विस्ट नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए ये आपकी आठवीं सिलाई है, इसे हम उल्टा बना लेते हैं। उसके बाद मैं आपको नौवीं सिलाई पर दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए अब ये हमारी नौवीं सिलाई है। नौवीं सिलाई में हमें देखिए एक बार मैं आपको ऐसे बता दूँ, तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे और उसके बाद हमें चार फंदे सीधे बनाने हैं। तो फिर शुरू करते हैं। तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। चार फंदे सीधे बनाने के बाद ऊन आगे किया और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद दो फंदे, दो फंदों का हम एक बनाएंगे और फिर उसके बाद हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे। तो ये पांच फंदे सीधे बनेंगे, फिर उसके बाद तीन फंदे उल्टे। तो ये नौवीं सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब दसवीं सिलाई उल्टी बना लेंगे और उसके बाद हम ग्यारहवीं सिलाई पर बताते हैं कि हमें क्या करना है। तो ये देखिए अब हम अपनी ग्यारहवीं सिलाई पर हैं। ग्यारहवीं सिलाई हमें कैसे बनानी है, तीन फंदे शुरू के उल्टे बना लेंगे हम। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद ऊन पीछे करेंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद दो फंदों का एक बनाएंगे हम।
दो फंदों का एक बनाएँगे और उसके बाद चार फंदे सीधे बनाएँगे। चार फंदों के बाद हम तीन फंदे उल्टे बनाएँगे। तीन फंदे उल्टे बनाएँगे। उसके बाद हम उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनाएँगे और फिर तेरहवीं थर्टीन रो पे हम बताएँगे आपको कि क्या करना है। यहाँ पे देखिए हम तेरहवीं सिलाई पर आ गए अपनी थर्टीन रो पर। तो यहाँ पे फिर से हम शुरू में उल्टे तीन फंदे बना लेंगे और अब हमें कितने फंदे बनाने हैं? छः फंदे बनाने हैं। तो ऊन पीछे करेंगे और छः फंदे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे बनाने के बाद ऊन आगे करेंगे और तीन फंदा सीधा बनाएँगे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद हम दो फंदों का एक बनाएँगे और तीन फंदे सीधे बनाएँगे। तो देखिए यहाँ पर फिर से हमारे उल्टे फंदे आ गए। तो लास्ट के तीन फंदे उल्टे हम बना लेंगे। फिर से हमारी जो फोर्टीन रो है उसे हम उल्टा बना लेंगे और उसके बाद हम अपनी फोर्टीन फिफ्टीन रो पे आपको बताएँगे हम कि क्या करना है। तो देखिए अब हम अपनी पंद्रहवीं सिलाई पर आ गए हैं। फिर से हमने शुरू के तीन फंदे उल्टे बनाने हैं और फिर उसके बाद हमें देखिए कितने फंदे, सात फंदे हमें सीधे बनाने हैं। जहाँ तक जाली बनी हुई है वहाँ तक हमें फंदे सीधे बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे सीधे बनाने के बाद ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे सीधे हम बनाएँगे। फिर उसके बाद हमें दो फंदों का एक इस तरीके से बनाना है और फिर हम दो फंदे सीधे बनाएँगे। दो फंदे सीधे बनाने के बाद तीन फंदे उल्टे लास्ट के और फिर से हमारी जो सोलहवीं सिलाई है उसे हम उल्टा बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी ये सत्रहवीं सिलाई है, सेवनटीन्थ रो है। तो अब हम फिर से उसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, आठ फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। आठ फंदे सीधे बनाने के बाद ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। दो फंदों का एक बनाएंगे। उसके बाद हमें दो फंदे सीधे, सॉरी, एक फंदा सीधा बनाना है और फिर ऊन आगे करेंगे और ये तीन फंदे उल्टे बन जाएंगे हमारे। अब उल्टी सिलाई कंप्लीट करने के बाद नाइनटीन्थ रो पे मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या करना है। अब ये देखिए उन्नीसवीं सिलाई है हमारी। तीन फंदे उल्टे बनाएंगे हम। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद ऊन पीछे करेंगे और नौ फंदे हमें सीधे बनाने। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ, नौ। अब हमें ऊन आगे करना है और तीन फंदे सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन। दो फंदों का हम एक बना देंगे, ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। तो ये हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। बस हमें बीसवीं सिलाई अपनी उल्टी बना लेना है। तो उसके बाद हमारी ये बीस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। तो ये देखिए हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे पूरी आपको ट्वेंटी सिलाइयाँ बना के दिखा दी। तो देखिए इस, इस तरीके से ये हमारा पैटर्न है, आपको केबल की तरह दिखेगा, इस तरीके से बनता हुआ जाएगा जब आप अपने प्रोजेक्ट में बनाएंगी। तो बस इन्हीं बीस सिलाइयों को आप रिपीट करते हुए अपने प्रोजेक्ट में बनाइएगा तो ये डिज़ाइन हमारी इस तरीके से बनती हुई जाएगी। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप भी बनाइए, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.